हेलो दोस्तों, मैं हूं वैभव और आप देख रहे हैं Beats For Biology। इस चैनल पे NEET के लिए इंडिया का बेस्ट क्रैश कोर्स चल रहा है बायोलॉजी के लिए, जिसमें आज हम लोग बात करने वाले हैं Reproduction in organisms. हम लोगों ने मॉर्निंग वाली जो क्लास हुई थी 10 बजे, उसमें हम लोगों ने बात किया था The Living World के बारे में, जो कि 11th class उस समय चल रहा है और उसका ऑब्जेक्टिव सेशन 4 बजे है। और ये 12th class जो डेली वीडियो अपलोड होगी वो 6 बजे होगी और इसका जो Practice session होगा वो रात 9 बजे होगा। वो Practice session Unacademy के Special Class में होगा, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है तो मैं जल्दी से उसे Enroll कर लो। ये जो Practice session हम लोग वहां पे करने वाले हैं, टोटल 20,000 से ज्यादा क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करेंगे हम। डेली जो लिंक मिलेगा तुम्हें वो टेलीग्राम पे मिलेगा। यहां पर मेरे पर्सनल नोट्स भी अवेलेबल रहेंगे तुम्हारे लिए Beats For Biology Telegram channel पे। ये 100 डेज तक ये Crash Course चलने वाली है। तो Crash Course का जो स्केड्यूल है ये तुम्हारे सामने है। मंडे टू सैटरडे तक का ये रूटीन तुम्हारे सामने यहाँ पे अवेलेबल है। सुबह 10 बजे Class 11th की वीडियो अपलोड होती है और शाम 6 बजे 12th की वीडियो अपलोड होती है थियरी वाली। और प्रैक्टिस करते हैं हम लोग शाम 4 बजे और रात 9 बजे Unacademy के Special Class में। वहां पे लगभग 20,000 से ज्यादा हम लोग एनसीईआरटी बेस्ड एमसीक्यूज करने वाले हैं। काफी मजा वहां पे आने वाला है। ओके, तो एक तो बात ये रही। और अब बात आती है जब Unacademy पे जाएंगे तो Unacademy पे कैसे सेशंस को अनलॉक करेंगे। तो सेशंस को अनलॉक करने के लिए तुम्हें जो रेफरल कोड का यूज करना है वो है कुमार लाइव। तुम कुमार लाइव कोड जैसे ही यूज करोगे, मेरे जो सारे सेशंस हैं वो अनलॉक हो जाएंगे तुम्हारे लिए। सारे लाइव क्लासेस तुम आराम से देख पाओगे। इसके बाद Unacademy का ये प्लस SUBSCRIPTION है। तो Unacademy का जो प्लस SUBSCRIPTION है 6 मंथ का वो 28,000 का है। फिर 12 मंथ का जो SUBSCRIPTION है वो 38,500 का है। 24 मंथ्स का 56,000 का है। जैसे ये तुम कोड यूज करोगे कुमार लाइव, तो इसमें डायरेक्ट तुम्हारा 10% का डिस्काउंट हो जाएगा। जैसे तुम देख पा रहे होगे 28,000 की जो चीज है वो 25,000 में हो रही है, फिर 38,000 की जो 34 में, और ऐसे ही तुम्हें इसमें डिस्काउंट मिलता जाएगा। ये आइकनिक SUBSCRIPTION है, ज्यादातर बच्चों में ये भी ज्यादा पॉपुलर है, आइकनिक भी और प्लस तो है ही। तो तुम्हें कोई भी लेना है तो यहां पर तुम कुमार लाइव कोड जैसे ही यूज करोगे तो 10% का डिस्काउंट हो जाएगा। मिस Unacademy पे अगर तुम्हें आना है, चाहे इनवाइट कोड पूछा जाए, रेफरल कोड पूछा जाए, तो कुमार लाइव तुम यूज करोगे, सारे सेशंस तो तुम्हारे लिए अवेलेबल वहां पे हो जाएंगे फ्री में। ओके, तो आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो चैप्टर स्टार्ट हो रहा है reproduction, reproduction in organism. Unit है यूनिट नंबर 6। जैसे हम लोगों ने यूनिट नंबर 1 में साइंटिस्ट के बारे में पढ़ा था, ऐसे ही आज हम पंचानन माहेश्वरी के बारे में भी कुछ बातें देखेंगे।
उसके पहले जो हमें चैप्टर्स करने हैं यहाँ पे, वो चैप्टर वन है आज का, और फिर चैप्टर टू है, फिर चैप्टर थ्री है, फिर चैप्टर फोर है। चैप्टर वन से जो आज हम लोग देखने वाले हैं, एक क्वेश्चन पूछे जाते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से तीन से पांच क्वेश्चन, मैक्सिमम यहां से पांच क्वेश्चन भी पूछा गया है। और ह्यूमन रिप्रोडक्शन और रिप्रोडक्टिव हेल्थ अगर दोनों मिला दूं तो इससे तीन से चार क्वेश्चन और इससे दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मीन्स कहीं ना कहीं जो तुम वेटेज देख रहे होगे दस से तेरह क्वेश्चन का यहां से वेटेज लगभग बनता है। इंपॉर्टेंट तो है चैप्टर। बात समझ में आई? रिप्रोडक्शन एक इजी सा चैप्टर है और काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और काफी ज्यादा आसान सा चैप्टर है ये। कॉन्सेप्ट हमें सब कुछ मालूम है। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे यहां से। Biology is essence is the life, biology in essence is the story of life on earth. आज सुबह भी हमने ये डेफिनेशन पढ़ा है कि biology is the story of life on earth. Life आज भी चल रही है, स्पीसीज कंटिन्यू है, यहाँ पे काफी बहुत कुछ हो चुका है। नेचुरल एंथ्रोपोजेनिक एक्सटिंक्शन हो चुका है। कई बार नेचुरल एक्सटिंक्शन होता है, कई बार एंथ्रोपोजेनिक होता है। एंथ्रोपोजेनिक एक्सटिंक्शन वो एक्सटिंक्शन है जब कोई स्पीसीज इस दुनिया से गायब होंगे और उनके लिए अगर ह्यूमन जिम्मेवार है तो हम इसे बोलते हैं एंथ्रोपोजेनिक एक्सटिंक्शन बोलते हैं। और अगर नेचुरल कैलेमिटी की वजह से हुआ है तो वो नेचुरल एक्सटिंक्शन माना जाएगा। रिप्रोडक्शन की बात करें तो एक वाइटल प्रोसेस है, मींस बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, without which species can not survive for long. इसके बिना स्पीसीज तो सर्वाइव ही नहीं करेगा ना। मानकर चलते हैं एक स्पीसीज है जिसमें रिप्रोडक्शन की प्रॉपर्टी खत्म हो गई, क्या आगे आने वाली उसकी स्पीसीज आ पाएंगी जो आती रिप्रोडक्शन की वजह से? वो चीज आ ही नहीं पाएगा। Each individual leaves its progeny. जैसे हम हैं, तुम हो, तो अपने प्रोजेनी को इस दुनिया में छोड़कर जाएंगे, मीन्स अपने ऑफ स्प्रिंग को इस दुनिया में छोड़कर जाएंगे। तरीके दो हो सकते हैं, एक तो एसेक्सुअल हो सकता है और दूसरा सेक्सुअल हो सकता है। अगर कोई लोअर organism है वो एसेक्सुअल से अपने प्रोजेनी को छोड़कर जाएगा। अगर हायर organism या हायर प्लांट्स हैं तो वो अपने progeny sexual mode of reproduction से वो छोड़कर जाएंगे। क्लियर है बात? आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट बात चली है सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन के बारे में। अगर पूछा जाए तुमसे कि दोनों में से बेहतर कौन है, सेक्सुअल या एसेक्सुअल, बात पक्की है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही बेहतर माना जाएगा। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्यों है बेहतर? क्योंकि वेरिएशन इसमें ज्यादा है। वेरिएशन क्यों है? क्योंकि गैमेटिक फ्यूजन होता है यहां पे। जब गैमेट्स का फ्यूजन होता है तो उस समय काफी ज्यादा वेरिएशन देखने को मिलता है, क्योंकि मियोसिस हो रहा है, मियोसिस में क्रॉसिंग ओवर हो रहा है, रिकॉम्बिनेशन हो रहा है, तो वेरिएशन तो ऑफकोर्स आएगा ही आएगा। Sexual mode of reproduction enables creation of new variants so that survival advantage is enhanced. इस दुनिया में सर्वाइवल की जो कैपेसिटी है, सर्वाइवल एडवांटेज, वो सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन वाले को ही मिलता है।
This unit examines the general principles underlying. इस चैप्टर में हम लोग पढ़ने वाले हैं जो भी रिप्रोडक्टिव प्रोसेस किसी भी लिविंग organism के बारे में है, और बाकी ह्यूमन से रिलेटेड रिप्रोडक्शन और प्लांट से रिलेटेड रिप्रोडक्शन, ह्यूमन से रिलेटेड रिप्रोडक्टिव हेल्थ, ये सब चीजें हम इस चैप्टर में जानेंगे। काफी इंटरेस्टिंग ये चैप्टर होने वाला है। इसके बाद ये हैं हमारे बीच पंचानन माहेश्वरी, बहुत ही अच्छे काम हैं इनके। पूरी जो पैराग्राफ एनसीईआरटी में है उसमें सबसे एक जो जबरदस्त पॉइंट तुम्हें जो ध्यान रखना है, father of Indian plant embryology, father of Indian plant embryology. सबसे पहले ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो ये चीज वहां पर लिख लो पहले इनके डायग्राम के नीचे, father of Indian plant embryology, ये चीज सबसे इंपॉर्टेंट है इनके बारे में, पंचानन माहेश्वरी के बारे में। ये जो ऊपर की पैराग्राफ है यहां से लेकर यहां तक, इन्होंने जन्म कहां लिया ये चीज इंपॉर्टेंट नहीं है। मैंने आज बताया था तुम्हें अर्नेस्ट मेयर के बारे में, कैम्पटन जर्मनी, वो इंपॉर्टेंट है। ये तुमसे वैसे पूछा नहीं जाएगा। जयपुर राजस्थान के हैं ये, और काफी शानदार इनके जो काम है, और इलाहाबाद वगैरह से इन्होंने एजुकेशन लिया है और काफी ज्यादा ये प्रभावित हुए हैं। डीएससी का मतलब होता है डॉक्टर ऑफ साइंस। आज ये डिग्री वैसे चलती नहीं है, फॉरेन में चलती है डिग्री। ये पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है। इन्होंने किस पे काम किया? इन्होंने एम्ब्रियोलॉजी पे काम किया, तभी तो कहते हैं इन्हें father of plant, father of Indian plant embryology. Embryology का मतलब क्या होता है? एम्ब्रियो सब लोग जानते हो, सीड है तो सीड से आगे एम्ब्रियो तो बनना ही है, तो वो सब जो भी चीजें हैं वो ये बनाने का कैसे बनता है तो वो सब ये बताया इन्होंने। तो काफी ज्यादा एम्फेसिस इन्होंने किया है artificial culture of immature embryo. अगर इमेच्योर एम्ब्रियो वगैरह है तो उसका कल्चर कैसे करवाएंगे लैब में। मींस ओवरऑल तुम देख रहे होगे फोकस इनका एक ही रहा है, एम्ब्रियो, इसलिए मैंने वो पॉइंट लिखवाई father of Indian plant embryology. World wide acclaim है, काफी ज्यादा दुनिया में इनके इंट्रा ओवरियन पॉलिनेशन जाने जाते हैं। इंट्रा ओवरियन मींस ओवरी के अंदर ही पॉलिनेशन हो जाना, इसे बोलते हैं इंट्रा ओवरियन पॉलिनेशन। याद रखने वाली बातें, father of Indian plant embryology, फिर इसके बाद artificial culture of immature embryos, और फिर इसके बाद इंट्रा ओवरियन पॉलिनेशन। ये चीज हमें याद रखना है, ठीक है। इन्हें बहुत सारी चीजें मिली। एक तुम्हें खास बात मैं बताऊं कि आज जो हमारे पास 11th और 12th की जो एनसीईआरटी आती है, तो पहली बार जो ये टेक्स्ट बुक आया वो इनके ही थ्रू आया, इनके ही लीडरशिप पे पहली बार हमारे बीच एनसीईआरटी आई थी 1964 में। 1964 में ये चीज आई थी। ये हमारा चैप्टर स्टार्ट होता है Reproduction in organism. सबसे पहले मुझे बताओ ये क्या है, ये जो तुम सामने देख रहे हो ये चीज है क्या आखिर? ये चीज को गैम्यूल्स कहते हैं। सबसे पहले ये चीज को क्या बोलेंगे? गैम्यूल्स। आज की इस क्लास में हम गैम्यूल्स के स्ट्रक्चर भी पढ़ने वाले हैं कि ये ओपनिंग क्या होता है, ये कांटे कांटे जो लगे हैं ये क्या हैं, बाहर वाले का आउटर लेयर बोलते हैं, अंदर वाले को इनर लेयर बोलते हैं, अंदर में जो मटके के अंदर गोले गोले से लग रहे हैं तुम्हें, तो वो गोले गोले क्या हैं, ये सब आज पढ़ने वाले हैं हम लोग।
हाँ, ये स्टार्ट होता है हमारा चैप्टर। आज हम लोग डील करेंगे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन तक की पूरी की पूरी कहानी। जिक्र आता है सबसे पहले लाइफ स्पैन का। हमारी लाइफ स्पैन कितनी है? कहें तो लगभग 60 से 70 साल। लाइफ स्पैन कहते किसे हैं? जब हमारी जन्म हुई और जब हमारी मौत होगी उसके बीच का जो पीरियड है उसी को हम लाइफ स्पैन कहते हैं। सिंपल सी बात, बर्थ से लेकर नेचुरल डेथ तक की जो पीरियड होती है उसे हम लाइफ स्पैन कहते हैं। अगर कोई आदमी एक्सीडेंट से मारा जाता है हम उसे लाइफ स्पैन में कंसीडर नहीं करेंगे। एक बच्चा है जो 10 साल की उम्र में ही एक्सीडेंट हो जाती है उसके और एक्सीडेंट से उसकी जान चली जाती है, वो कभी भी लाइफ स्पैन में कंसीडर नहीं होगा। लाइफ स्पैन में जब भी कंसीडर होगा, एनसीईआरटी कहती है नेचुरल डेथ को ही कंसीडर करना होगा। हम इस दुनिया में आए हैं तो सर्टेन पीरियड तक ही हमें हमारी लाइफ स्पैन है, तो हर एक organism का अपना जो लाइफ स्पैन है वो फिक्स्ड होता है। कुछ देर में हम लोग डायग्राम्स देखने वाले हैं कई सारे, उनके लाइफ स्पैन तुम्हें बताने हैं। अब बात आती है यहां पे कि लाइफ स्पैन तो सबका अलग अलग है। लाइफ स्पैन किसी का एक दिन का भी है, किसी का मिनट का भी है, किसी का हजारों सालों तक होता है, कोई सर्वाइव हमारे दुनिया में करते हैं। जैसे पीपल की ही पेड़ की बात करें, बहुत लंबी आयु होती है। अगर बरगद के पेड़ की बात करें, बनियान ट्री की, उसकी भी आयु बहुत ही ज्यादा लंबी होती है। तो बात आती है यहां पे कि जो लाइफ स्पैन सबका है, तो क्या लाइफ स्पैन साइज पे डिपेंड करेगा? क्या लाइफ स्पैन साइज पे डिपेंड करेगा? सोचकर बताओ मुझे। एक कौवे की लाइफ स्पैन और एक तोते की लाइफ स्पैन में कितना ज्यादा फर्क होता है? अगर मैं कहूं तो कौवे का लाइफ स्पैन लगभग मानकर चलो 15 से 20 साल का है और एक तोते का लाइफ स्पैन लगभग 140 साल का होता है। फर्क इतना है, 15 से 20 साल किसी का है जैसे कौवे का, क्रो का, और वहीं तोते का बात करें तो लगभग 140 साल तक लाइफ स्पैन होता है। दोनों का साइज लगभग सेम है। तो याद रखना, कभी भी लाइफ स्पैन साइज पे डिपेंड नहीं करता। एनसीईआरटी लिखती है line, not necessarily correlated with their size. Size अगर बात करें, क्रो और पैरट का दे रखा है यहां पे, ऐसे ही एक मैंगो ट्री का दे रखा है और एक पीपल ट्री का दे रखा है। मैंगो ट्री का लाइफ स्पैन ज्यादा तो नहीं होता, लगभग मानकर चलो मैक्सिमम अगर होगा तो 60 70 80 साल तक होगा। लेकिन वहीं पीपल ट्री की बात करें तो लगभग कई जगह ऐसे पीपल के पेड़ हैं, जैसे एक महाबोधि ट्री, तुमने नाम सुना होगा शायद गया में, तो लगभग बहुत लगभग हजारों साल की उसकी लाइफ स्पैन है। तो बात समझ में आई, सबका ये अलग अलग ये चीज हो रहा है। नेक्स्ट बात करते हैं, क्या कोई organism इस दुनिया में है जो इमॉर्टल है, जिसकी मौत कभी नहीं होती, जो अजर अमर है? तो हाँ, वो यूनिसेलुलर organism जो हैं, वो जितने भी यूनिसेलुलर organism हैं वो सारे के सारे क्या हैं, इमॉर्टल, क्योंकि कभी उनकी नेचुरल डेथ नहीं होती। जैसे एक अमीबा है, वो बाइनरी फिजन कर रहा है, अपने सारे तो चीज उसने अगले जनरेशन में ट्रांसफर कर दिए ना। बैक्टीरिया में भी तो सेम यही हो रहा है, कंजुगेशन वगैरह के मेथड से जो भी काम चल रहा है वो ऐसा ही तो चल रहा है। तो बैक्टीरिया वगैरह में कभी नेचुरल डेथ देखने को नहीं मिलती, या कहें तो यूनिसेलुलर organism में ही नेचुरल डेथ नहीं मिलता। मींस बैक्टीरिया अमीबा, ये सब अजर अमर हैं, युगों युगों तक इनके जो बोली है वो बोलती रहेगी, है ना। चलो भाई, तो ये बात हमने कर ली। इसके बाद जो भी चीजें आज हम कॉन्टिन्यूटी की बात करते हैं कि लाइफ आज भी सरवाइव कर रही है, बैक्टीरिया करोड़ों साल पहले थे, अरबों साल पहले थे, आज भी हैं। ह्यूमन पहले भी थे लाखों साल पहले, आज भी हैं। रीजन क्या है? Continuity. We are talking about reproduction, something that we take for granted. Okay, अब यहां से बात आती है लाइफ स्पैन की। किसका लाइफ स्पैन कितना होता है? तो सबसे पहला कौन है भाई? एलिफेंट। एलिफेंट का लाइफ स्पैन कितना है? 60 से 90 साल। कितनी लाइफ स्पैन है इसकी? 60 से 90 साल। अगर मैं रोज के बारे में बात करूं तो लगभग रोज का होता है 5 से 7 साल। तुम बोलोगे नहीं, हमारे आसपास वाले तो बिल्कुल 10-10 साल तक जिंदा रह रहे हैं, है ना। तो मैंने बोला है ये चीज जो हम लोग बात कर रहे हैं ये एवरेज लाइफ स्पैन हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं। क्लियर है ये चीज? नेक्स्ट बात करते हैं कुत्ते की बात करते हैं। बताओ भाई, कुत्ते का लाइफ स्पैन कितना होता है? कुत्ते का लाइफ स्पैन लगभग 20 से 30 साल तक होता है। यहां पे बात करेंगे बटरफ्लाई का कितना होगा। बटरफ्लाई तितली जिसे बोलते हैं, 1 से 2 हफ्ते लगभग होता है इसका लाइफ स्पैन। इसके बाद अगर बात करें कौवे का लाइफ स्पैन, तो कौवे का लाइफ स्पैन कितना है? लगभग 15 साल इसका लाइफ स्पैन होता है। वहीं अगर तोते की बात जो हमने की तो लगभग वो 140 साल का उसका लाइफ स्पैन देखने को मिलता है। नेक्स्ट बात करते हैं बनाना ट्री के बारे में। तो बनाना ट्री का लाइफ स्पैन कितना है? लगभग लगभग 25 साल का होता है। अगर कोई गाय भी है ना तो गाय का भी लाइफ स्पैन ज्यादा नहीं होता है, अप्रॉक्स 25 से 30 साल के आसपास होता है। पैरट की बात की हमने, लगभग 140 साल का लाइफ स्पैन देखने को मिलता है। और नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग क्रोकोडाइल के बारे में, तो क्रोकोडाइल का लाइफ स्पैन कितना है? लगभग 60 साल का क्रोकोडाइल का लाइफ स्पैन होता है। नेक्स्ट बात चल रहे हैं हम लोग हॉर्स के बारे में, लगभग 60 साल का लाइफ स्पैन होता है। इक्वस इक्वस जिसे कहते हैं। फ्रूट फ्लाई का जो लाइफ स्पैन होता है वो 30 दिन का होता है। ये जो भी मैं बात कर रहा हूं सब ईयर्स में बात चल रही है। फ्रूट फ्लाई जिसे ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर कहते हैं, काफी ज्यादा एक्सपेरिमेंट्स में इस्तेमाल किया जाता है इनका जेनेटिक्स में। नेक्स्ट बात आती है राइस प्लांट के बारे में, तो राइस प्लांट तो सबको मालूम होगा 3 से 4 महीने लगभग, 3 से 4 महीने। टोर्टोइज 100 से 150 साल, और बनियान ट्री की बात करें तो लगभग 2 से 250 साल। ये मैंने एवरेज लाइफ स्पैन बात की है। ऐसे कई सारे बनियान के ट्री हैं, बरगद के जो पेड़ हैं, हजारों साल इनका लाइफ स्पैन भी होता है। ओके, अब यहां से ये चैप्टर स्टार्ट होता है। जो रिप्रोडक्शन की बात मेनली स्टार्ट होती है वो यहीं से है। रिप्रोडक्शन आखिर होता क्या है? रिप्रोडक्शन कहें तो एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है जो सब में चल रहा है। एक अगर मैं बोलूं तो बैक्टीरिया से लेकर मिस हाथी तक चल रहा है, बैक्टीरिया से लेकर एलिफेंट तक ये चीजें चल रही हैं। तो क्या मैं इसे बायोलॉजिकल प्रोसेस कह दूं? तो बायोलॉजिकल प्रोसेस से क्या होता है? यंग वंस पैदा होते हैं क्या?
Organism give rise to young ones, उन्हें ऑफस्प्रिंग कह सकते हो, उन्हें यंग वंस कह सकते हो, उन्हें प्रोजेनी कह सकते हो। अलग अलग जगह पे अलग अलग चीजें लिखी रखी होती है। सिमिलर टू इटसेल्फ, एनसीईआरटी बोलने में थोड़ा सा हिचकती है। देखो रिप्रोडक्शन की बात आएगी तो इसे बोलना चाहिए सिमिलर टू इटसेल्फ, बिल्कुल सही है, क्योंकि इसमें एसेक्सुअल भी कवर हो गया और इसमें सेक्सुअल भी कवर हो गया। अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो वेरिएशन देखने को मिलता है, लेकिन हमें वेरिएशन देखने को नहीं मिलता एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। द ऑफस्प्रिंग ग्रो करते हैं, मैच्योर करते हैं और उसके बाद वो भी अपने ऑफस्प्रिंग बनाते हैं। जैसे हमारे ऑफस्प्रिंग इस दुनिया में आएंगे, वो भी अपने ऑफस्प्रिंग को इस दुनिया से तो छोड़कर ही जाएंगे ना आगे। यही कॉन्टिन्यूटी ऑफ स्पीसीज है। ऐसे ही रिप्रोडक्शन की वजह से लाइफ कंटिन्यू है आज तक। There is a cycle of birth होता है, ग्रोथ होता है और उसके बाद मौत हो जाती है। रिप्रोडक्शन की वजह से ही कॉन्टिन्यूटी है स्पीसीज की एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन तक। ये सारी बातें और भी डिटेल में हम चैप्टर नंबर फाइव में पढ़ेंगे कि जेनेटिक वेरिएशन कैसे क्रिएट हो रहा है। चैप्टर का नाम प्रिंसिपल बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में सारी चीजें पढ़ेंगे हम लोग। नेक्स्ट नेक्स्ट बात है यहां पे डाइवर्सिटी तो गजब का है। जितनी भी बायोलॉजिकल वर्ल्ड है बात करें तो सत्रह से अठारह लाख स्पीसीज अभी तक तो खोजे जा चुके हैं। लगभग स्पीसीज की बात करें तो सात मिलियन तक स्पीसीज एग्जिस्ट कर सकते हैं हमारे इस दुनिया में, खोजा भले ना गया हो। And each organism has evolved its own mechanism to multiply and produce offspring. हर एक का मल्टीप्लिकेशन का तरीका अलग है। अगर ईस्ट और हाइड्रा की बात करूं तो बडिंग से करते हैं, फंजाई, फिलामेंटस एल्गी और प्रोटेनेमा ऑफ मॉसेस की बात करूं तो फ्रेगमेंटेशन से वो डिवाइड करते हैं। तरीके अलग अलग हैं सारे के सारे ऑर्गेनिज्म के मल्टीप्लाई करने के और उनके ऑफस्प्रिंग पैदा करने के। ऑर्गेनिज्म का हैबिटेट, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है कि कोई भी ऑर्गेनिज्म कैसे रिप्रोड्यूस करेगा ये किन बातों पर निर्भर करता है। तो ये डिपेंड करता है ऑर्गेनिज्म किस हैबिटेट में है। मानकर चलते हैं वो अगर पानी में है या जमीन पे है, उसका डिफर करेगा। उसके बाद इंटरनल फिजियोलॉजी, इंटरनल फिजियोलॉजी में अंदर की उसकी कैसी बॉडी की मेटाबॉलिज्म चल रही है, अंदर का मैकेनिज्म बॉडी के अंदर का कैसा है, वो बात रही। And several other factors, several other factors में एक एनसीईआरटी में चीज ऐड करनी चाहिए थी जेनेटिक मेकअप के बारे में, कि कोई भी ऑर्गेनिज्म का जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट कैसा है, उस पर भी ये चीज निर्भर करती है कि कोई भी ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस आखिर कैसे करेगा। तो अदर फैक्टर्स में क्या चीजें आ सकती है यहाँ पे, जेनेटिक मेकअप के बारे में, जेनेटिक मेकअप के बारे में कि कोई ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस कैसे करेगा, तो ये तीन बातों पे निर्भर करती है, हैबिटेट, इंटरनल फिजियोलॉजी और जेनेटिक मेकअप।
अगर एक organism ही सिर्फ पार्टिसिपेट कर रहा है रिप्रोडक्शन में तो उसे एसेक्सुअल बोलते हैं। अगर दो पेरेंट्स इन्वॉल्व हो रहे हैं तो उसे हम बाई पेरेंटल को बोलते हैं sexual reproduction. Based on whether there is participation of one organism or two in the process of reproduction, तो इसके लिए दो टाइप बनाए गए हैं यहां पे। एक टाइप होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और दूसरा जो टाइप होता है वो होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। एसेक्सुअल की अगर बात करें तो एसेक्सुअल में विद और without the involvement of gamete formation. Asexual में मेनली अगर बात करें तो गैमेट्स उसमें इन्वॉल्व होते नहीं हैं। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मेल और फीमेल गैमेट्स का फ्यूजन होता है, जो कि अपोजिट सेक्स का यहां पे देखने को मिलता है कि जब भी फ्यूजन होना है तो अपोजिट सेक्स का होगा। अब यहां पर जो तुम डायग्राम देख रहे हो, इस डायग्राम में बाइनरी फिजन चल रहा है। बाइनरी फिजन किसका चल रहा है? ये अमीबा का चल रहा है। न्यूक्लियस को देखना कैसे ये डिवाइड यहां पे कर रहा है। सबसे पहले देख रहे होगे ये न्यूक्लियस को, आगे जब बढ़ते हैं तो इसका जो न्यूक्लियस है वो देख रहे होगे ये दो पार्ट में डिवाइड होने वाला है, मीन्स कहीं ना कहीं कैरियोकाइनेसिस की तरफ चीजें बढ़ रही हैं। उसके बाद देख रहे होगे न्यूक्लियस का दो में बंटवारा हो गया, आगे ये जाकर डिवाइड कर जाएगा, दो अमीबा बन गए। अमीबा को इमॉर्टल कहते हैं क्योंकि ये सिंगल सेल्ड organism है, कभी ये दुनिया से जाते नहीं, हमेशा ये इमॉर्टल ही रहेंगे। डॉटर सेल्स बन चुके हैं वहां पे। अब इसके बाद हम लोग बात करने वाले हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या है, कैसे होता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन अभी बात हुई कि सिंगल इंडिविजुअल का ही इन्वॉल्वमेंट होता है इसमें ऑफस्प्रिंग को बनाने के लिए। ओके, अब बात आती है ये आइडेंटिकल होते हैं। हम अपने पापा के आइडेंटिकल नहीं हैं, हम अपने मम्मी के आइडेंटिकल नहीं हैं, हम में डिफरेंसेस होता है। हम बोल सकते हैं, ऐसा बोलते हैं ना घरों में कि वो पापा पे गया है, वो मम्मी पे गया है, वो मम्मी से मिलता जुलता है, वो पापा से मिलता जुलता है। रिजेंबल वर्ड यूज करना ज्यादा सही होगा, लेकिन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के केस में आइडेंटिकल वर्ड को बोलना ज्यादा सही होगा क्योंकि यहां एग्जैक्ट कॉपी आ जाती है। अगर मानकर चलो कोई मेरे पास अगर कोई पेज है, उस पेज का अगर मैं प्रिंट आउट निकालूंगा तो डायरेक्ट उसका ही तो फोटोकॉपी निकलता है ना, वही चीज होती है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। Not only identical to one another but are also exact copies of their parents. ये किसमें हो रहा है? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। Are these offspring likely to be genetically identical और डिफरेंट? तो यहां पर क्या बोलेंगे, वो जेनेटिकली भी क्या होते हैं, वो आइडेंटिकल ही होते हैं। उनके लिए क्या बेहतरीन है टर्म यूज करना, क्लोन टर्म। क्लोन तुमने याद होगा, कुछ डॉली याद है तुम्हें, बायोटेक्नोलॉजी, डॉली, हम्म, तो क्लोन टर्म ज्यादा बोलना सही होगा। अब बात आती है क्लोन टर्म किसके लिए बोलें, जो बाहर से भी देखने में एक जैसा लग रहा हो और जो जेनेटिकली भी एक जैसा लग रहा हो, उसके लिए हमें क्लोन टर्म यूज करना ज्यादा सही है। क्लोन, और इसके हर एक मेंबर को हम रैमिट कहते हैं। इसके हर एक मेंबर को हम क्या कहते हैं? रैमिट कहते हैं। ठीक है, मानकर चलो बैक्टीरिया की एक कॉलोनी है और सब लगभग एक जैसे ही लग रहे हैं, हम पूरे मेंबर को क्लोन बोल सकते हैं, लेकिन अगर एक मेंबर को बोलना हो तो हम उसे रैमिट बोलेंगे। ये तुम देख रहे होगे यहां पे सेल डिवीजन देखने को मिल रहा है। सेल डिवीजन ये देखने को मिल रहा है ईस्ट में। किसका डायग्राम है ये? ईस्ट में। ये ईस्ट का पेरेंट सेल है। सबसे पहले यहां से बड निकला, ये एक्सोजीनस बड है, बाहर की तरफ निकला है तो एक्सोजीनस बड कहते हैं। अब देखो ये बड का साइज देखो धीरे धीरे बड़ा होता चला जा रहा है। सबसे पहले एक न्यूक्लियस था, फिर दो हुआ, फिर उसमें चला गया न्यूक्लियस, फिर एक इसमें ही रह गया, एक उसमें चला गया और एक इसमें ही रह गया। क्या नेक्स्ट जो स्टेप होगा, क्या यहां से डिटैच हो जाएगा ये? अगर ये चीज डिटैच होगा तो बोल सकते हैं ना कि एक यहां पे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिला हमें। इसके बाद आगे let's see how wide spread asexual reproduction is among different group of organism. Asexual reproduction जो है वो कॉमन होता है कहां? वो सिंगल सेल्ड organism में कॉमन है। वो यूनिसेलुलर organism की ही पहचान है कि एसेक्सुअल ही होगा। कहते हैं बैक्टीरिया में कभी भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं देखा गया। एनसीईआरटी कहती है मोनरा में जब लाइन लिखती है माइकोप्लाज्मा के ऊपर कि वहां सॉर्ट ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जैसा है, क्योंकि वहां रिकॉम्बिनेशन चल सकता है, कॉन्जुगेशन चल सकता है, हंड्रेड परसेंट वहां कभी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मिलेगा ही नहीं। पहली बार तो प्रोटिस्टा में आई थी ना, तो उसमें क्या बोल सकते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही चल रहा है। तरीके बहुत सारे हो सकते हैं। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन किसमें कॉमन है? Is common among single celled organism and in plants and animals with relatively simple organisation. अगर कोई प्लांट भी है या कोई एनिमल है तो उसमें अगर कोई सिंपल ऑर्गेनाइजेशन है, ज्यादा बड़े बड़े नहीं, बहुत छोटे छोटे अगर हैं, तो उनमें क्या चलेगा भाई? उनमें सिंपल सा जो मेथड है वो कौन सा है? Asexual reproduction. अब एनसीईआरटी ने एग्जांपल बताया है प्रोटिस्टा और मोनेरा। प्रोटिस्टा और मोनेरा दोनों कैसे डिवाइड करते हैं, दोनों के नए इंडिविजुअल्स कैसे बनते हैं, तो with the help of cell division, with the help of cell division, या सिंपल सा कहें तो माइटोसिस। तो डायरेक्ट तुमसे पूछा जाएगा कि प्रोटिस्टा और मोनेरा कैसे डिवाइड करते हैं, तो सेल डिवीजन के थ्रू। ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, इस डायग्राम को देखो, इसमें कई सारे डायग्राम में बहुत सारी बातें बता रखी हैं। ये क्लैमिडोमोनास का डायग्राम है, एनसीईआरटी में भी ये डायग्राम है। एक क्लैमिडोमोनास का डायग्राम है। क्लैमिडोमोनास में जूस्पोर होता है।
ये जूस्पोरेंजिया है। जूस्पोरेंजिया पेरेंट सेल है जिसके अंदर कई सारे जूस्पोर्स बनते हैं। ये भी जूस्पोर, ये भी जूस्पोर, ये भी जूस्पोर, कई सारे जो जूस्पोर्स यहां पे बन रहे हैं। तो जूस्पोर्स में क्या फ्लैजला होता है? अगर जूस्पोर में फ्लैजला है तो क्या मोटिलिटी भी तो रही होगी ना। तो यहां पर जूस्पोर है, फ्लैजला है। तो ये किसका डायग्राम है भाई? ये ये क्लैमिडोमोनास का डायग्राम है। क्लैमिडोमोनास कैसे मल्टीप्लाई करते हैं? With the help of asexual spore. नाम क्या है? जूस्पोर। आगे बढ़ते हैं। ये डायग्राम किसका है भाई? ये डायग्राम कोनिडिया का डायग्राम है। मिस पेनिसिलियम में ये काम हो रहा होता है। पेनिसिलियम में एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन की चीज यही है। ये देखो यहां यहां पे कई सारे कोनिडिया बनते हैं। कोनिडिया के बारे में एक वर्ड तो तुम जानते ही होगे, एक्सोजेनसली बोला है एनसीईआरटी ने, फंजाई जब तुमने पढ़ा था। एक्सोजेनसली बोलते ही क्यों हैं? क्योंकि बाहर में चीजें बन रही हैं। अगर ऐसे चीज देख लो, यहां पे, यहां पे चीजें अंदर में बन रही हैं स्पोरेंजियम में, तो इसके लिए हमें क्या टर्म यूज करना होगा? इंडोजेनसली। हमने यहां पे एक्सोजेनसली क्यों यूज किया? क्योंकि बाहर में सारे के सारे यहां पे स्पोर्स बन रहे हैं। ये पेनिसिलियम की बात चली है। इसके बाद ये जो है ये हमारे सिलेबस में नहीं है, ये भी हमारे सिलेबस में नहीं है, और ये वाला हमारे सिलेबस में है, ठीक है। स्पोरेंजियम के अंदर मीन्स स्पोरेंजियम मानकर चलो ये वाला गोला है, इसके अंदर जो स्पोर्स बनेंगे इनका नाम हो जाएगा स्पोरेंजियो स्पोर। और यहाँ पे डेहिसेंस हो रहा है, मीन्स ये झड़ जाएंगे तो ऊपर का सारा का सारा जो स्पोरेंजियो स्पोर है वो नीचे गिर जाएगा। और ये जो डंडी होती है ना, इसके लिए टर्म यूज करते हैं फोर, तो नाम क्या हो जाएगा? स्पोरेंजियो फोर हो जाएगा। अब ये डायग्राम तुम खुद बता सकोगे किसकी डायग्राम है। ये डायग्राम किसकी है? क्लैमिडोमोनास की। नीचे लिख रखा है एनसीईआरटी में। ये डायग्राम किसकी है? क्लैमिडोमोनास की। और ये सब क्या है? ये सब जूस्पोर हैं, जूस्पोर हैं, और जिसमें बना है वो जूस्पोरेंजिया है। इसके बाद देखो ये कोनिडिया है, है ना, तो कोनिडिया के बारे में क्या बोलना चाहिए? एक्सोजेनसली बोलना चाहिए। और ये चीज क्या है? पेनिसिलियम का ये डायग्राम तुम देख रहे हो, है ना। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। ये डायग्राम किसका है? हाइड्रा का, जो सिलेंट्रेटा का मेंबर होता है। और सिलेंट्रेटा में तो जानते ही हो ना कि उसमें ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान होता है, तो सिंगल ओपनिंग है, तो यही एज ए माउथ काम कर रहा होता है, यही एज ए एनस काम कर रहा होता है। और ये पूरी की पूरी गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी होती है, और यहाँ पे हाइपोस्टोम वगैरह होता है, बात मालूम है तुम्हें। यहां से देखो एक बर्ड्स आया है बाहर, ये बर्ड यहां से धीरे धीरे साइज बढ़ेगा और यहां से ये डिटैच हो जाएगा। नेक्स्ट चीज देखो, ये यही डायग्राम की तो बात चल रही थी, अब वही वो डायग्राम है। देखो ये स्पंज जो होते हैं ना, जितने भी स्पंज जैसे पोरीफेरा वाले मेंबर, साइकॉन, यूस्पॉन्जिया, स्पॉन्जिला वगैरह, तो ये देखो ये जो डायग्राम है ना, इस डायग्राम में जो ऊपर का जो ओपनिंग है इसे बोलते हैं micropyle, M I C R O P Y L E, ठीक है, माइक्रोपाइल इसको बोला जाता है। ठीक है, जो ओपनिंग है, माइक्रोपाइल छोटा सा पोर है, उसको माइक्रोपाइल बोला गया। इसके बाद ये जो है इसे हम आउटर लेयर कहते हैं, अंदर वाली जो लेयर है इसे हम इनर लेयर कहते हैं। इसके बाद ये जो बीच बीच में जितने सारे तुम अंडे देख रहे हो ना, इन अंडे को बोलते हैं आर्कियोसाइट्स। एनसीईआरटी में लेबलिंग जरूर करना, ये इंपॉर्टेंट डायग्राम है ये। इसके बाद ये जो बाहर वाले हैं ना, ये बाहर वाले को बोलते हैं स्पाइक्यूल्स। तुम्हें याद होगा एनसीईआरटी स्पंजेस में लिखती है पोरीफेरा में कि स्पिक्यूल्स और स्पंजिन फाइबर से इनका स्केलेटन सिस्टम लगभग तैयार होता है। तो ऐसे ही करते हैं ये भाई, स्पंज में गेम्यूल्स का फॉर्मेशन ऐसे ही हो रहा है। इस डायग्राम को देखो, ये एलाबोरेटिव डायग्राम है। Micropyle, outer covering, inner covering, archaeocytes, गोले गोले अंडे जो हैं, और बाकी स्पिक्यूल्स है। अब यहां से बात चलती है आगे, मेनी सिंगल सेल्ड organism, मतलब यूनिसेलुलर organism के बारे में बात चला है, वहां क्या चलेगा, बाइनरी फिजन। बाइनरी फिजन की अगर बात करें तो अमीबा में जैसा कि हमने देखा अभी वो बाइनरी फिजन ही चल रहा था, दो टुकड़ों में टूट जाते थे, अभी जस्ट हमने देखा है अमीबा और पैरामीशियम में ऐसा ही चलता है। अगर मैं अमीबा के बारे में बोलूं तो एक टाइप का प्रोटोजोन है, पैरामीशियम भी एक टाइप का प्रोटोजोन है। पैरामीशियम सिलिएटेड प्रोटोजोन का हिस्सा है और जो अमीबा है ये अमीबॉइड प्रोटोजोन का हिस्सा है। ईस्ट की बात करें तो ईस्ट में तो तुमने जस्ट देख लिया ना कि ईस्ट में क्या चीज चलेगी, ईस्ट में जब भी चलेगा तो बडिंग चलेगा। एनसीईआरटी कहती है डिवीजन इज अनइक्वल। देखो जरा यहां पे डिवीजन अनइक्वल है ना, इसकी साइज बड़ी है, इसकी साइज छोटी है। एनसीईआरटी लिखती है the division is unequal and small buds are produced that remain attached initially to the parent cell. पहले तो पेरेंट सेल से वो जुड़े हुए रहेंगे और फिर बाद में वो क्या हो जाएंगे, मैच्योर होने के बाद वो डिटैच हो जाते हैं। ये किसमें चलेगा, ये ईस्ट में ये सब चीजें चलती हैं, मींस बडिंग का काम यहां पे चलेगा। यहां से खेल थोड़ा अलग हो जाता है। यहां से अगर हम लोग बात करें, इस टर्म को समझना इंसिस्टेशन, अमीबा में कैसे ये काम चल रहा होता है इस डायग्राम से समझ में आएगा बेहतरीन तरीके से। सबसे पहली बात बोली गई है इंसिस्टेड अमीबा। जब किसी अमीबा में बाहर से सिस्ट बन जाता है उसको बोलते हैं इंसिस्टेड अमीबा। मल्टीपल फिजन हो रहा है, देखते हैं समझते हैं ये चीज क्या है। क्या बाहर से ये तीन लेयर बनी है, ये थ्री लेयर्ड सिस्ट वॉल इसको कहते हैं, जो बाहर से बनी ना तो ये थ्री लेयर्ड सिस्ट वॉल होता है। तुम्हें समझ में आ गया होगा ये बना क्यों होगा। ये बना है ताकि प्रोटेक्शन यहां पे मिलता रहे। प्रोटेक्शन की जरूरत काफी ज्यादा होती है तो प्रोटेक्शन तुम्हें यहां पे इससे मिलता रहेगा। तो फायदा तो एक हुआ कि अनफेवरेबल कंडीशन में ये सिस्ट बन गया तो प्रोटेक्शन, तो सिस्ट कितना लेयर, तो तीन लेयर ये सिस्ट में होता है, अंदर में न्यूक्लियस है और साइटोप्लाज्म है। ये स्ट्रक्चर देख रहे होगे आप, पूरी तरह से सिस्ट से कवर है। अब इसके बाद जो फॉर्मेशन होता है अंदर में, कई सारे स्पोर का फॉर्मेशन हो जाता है। इस स्पोर को क्या बोलते हैं, स्यूडोपोडियोस्पोर। नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखना है।
स्यूडोपोडियोस्पोर का यहां पे फॉर्मेशन होता है। अब इसके बाद क्या होता है, ये जो वॉल्स है ना बाहर में जो बने थे सिस्ट वाली वॉल, अब धीरे धीरे वो क्या कर जाते हैं, रप्चर कर जाते हैं। अब यही स्यूडोपोडियोस्पोर आगे जाकर अडल्ट अमीबा में जाकर इसका फॉर्मेशन धीरे धीरे हो जाता है। पहले यंग अमीबा, फिर उसके बाद अडल्ट अमीबा में इसका फॉर्मेशन होता है। तो हम लोग पहले वो पैराग्राफ देखेंगे एनसीईआरटी की, समझना पूरा पैराग्राफ, न्यू पैराग्राफ एडेड है एनसीईआरटी में। अनफेवरेबल कंडीशन में अमीबा अपने स्यूडोपोडिया को अंदर ले लेता है, क्योंकि स्यूडोपोडिया से ही तो काम चलाता है ये। इसके बाद थ्री लेयर्ड सिस्ट का ये फॉर्मेशन कहता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, सिस्ट बोला करते हैं, हार्ड कवरिंग होती है। और इस फेनोमेनन का नाम क्या होता है, इंसिस्टेशन। तुम्हें समझ में आ गई होगी बात, सिंपल है। सिस्ट का लेयर का फॉर्मेशन होना, इसी चीज को क्या बोलते हैं, इंसिस्टेशन इसको बोला जाता है। जब माहौल अच्छा होगा, अमीबा डिवाइड करेगा मल्टीपल फिजन से, और कई सारे छोटे छोटे यहां से स्यूडोपोडियोस्पोर बाहर की तरफ निकलते चले जाएंगे और धीरे धीरे कई सारे अमीबा इस दुनिया में आ जाएंगे। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, स्पोरुलेशन। क्यों बोला गया? स्यूडोपोडियोस्पोर का अंदर में फॉर्मेशन हुआ था, उससे यंग अमीबा बने हैं, स्पोर से किसी का डेवलपमेंट हुआ है, नाम पड़ गया स्पोरुलेशन। बोलो यहां तक क्लियर है? यहां तक क्लियर है भाई? अब इसके बाद जो आगे की चीज है हम लोग बात करते हैं। तो जो नेक्स्ट बात यहां पे हम लोग करने वाले हैं वो बात यहां पे चलेगी पोटैटो के बारे में। जैसे जो तुम सामने ये डायग्राम देख रहे हो, ये डायग्राम किसकी है, पोटैटो की ये डायग्राम है। तो पोटैटो पूछा जाएगा कैसे ये डिवाइड करते हैं, पोटैटो कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं, तो with the help of axillary buds. इसी चीज को क्या बोला जाता है यहाँ पे, आई बर्ड्स इन्हें बोला जाता है। तो पोटैटो में क्या हो जाएगा, ये आई बर्ड्स हो जाएगा। नेक्स्ट हम चले एग्जाम्पल, ये हमारे पास जिंजर है। जिंजर, ये राइजोम की बात यहां पे करते हैं, ये कैसे प्रोड्यूस होंगे, तो राइजोम के थ्रू प्रोड्यूस होंगे। राइजोम से रिलेटेड तीन बातें तुम्हें याद रखनी है। राइजोम के जो एग्जाम्पल्स हैं उनमें तीन एग्जाम्पल बड़े ही फेमस हैं। एक एग्जाम्पल तो तुम्हारा हो गया बनाना, एक हो गया जिंजर और एक हो गया टर्मेरिक। ये तीन एग्जाम्पल्स बड़े ही पॉपुलर हैं। एक हो गया बनाना, एक हो गया जिंजर और एक हो गया टर्मेरिक। ये तीन एग्जाम्पल्स याद रखना है इसमें। इसके बाद ये जो डायग्राम तुम देख रहे हो यहाँ पे, ये डायग्राम अगेव का है। ये डायग्राम किसका है, अगेव का ये डायग्राम है। और इसमें जो स्ट्रक्चर बनती है इसको क्या बोलते हैं, बल्बिल बोलते हैं। नेक्स्ट ये डायग्राम तो सामने दिख ही रहा होगा तुम्हें, ब्रायोफिलम का ये डायग्राम है और ये वाटर हायासिंथ का डायग्राम है, जलकुंभी कहते हैं जिसे। ये जो ब्रायोफिलम है इसमें एडवेंटिशियस बर्ड, देखो यहाँ पे, यहां से बर्ड्स आ रहे हैं और इनसे एक नया लीफ का फॉर्मेशन हो जाता है। और इसके बाद चलेंगे इसमें, तो ये जो है ना और ये वाला जो है, ये कनेक्शन पॉइंट देख रहे हो, ये कनेक्शन पॉइंट को क्या बोला जाता है, ऑफसेट कहते हैं हम इस कनेक्शन पॉइंट को। तो देखो यहाँ पे वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स इन एंजियोस्पर्म्स, पहली बात जितने भी ये पांच डायग्राम्स दे रखे हैं वो सारे के सारे एंजियोस्पर्म्स हैं।
आईज ऑफ पोटैटो, उसमें ही हम लोग एक्सिलरी बर्ड्स की बात करते हैं, राइजोम जिंजर का, बनाना का और टर्मेरिक का, और अगेव का बल्बिल और ब्रायोफिलम का जो एडवेंटिशियस लीफ वर्ड है, और ऑफसेट वाटर हाइसिंथ का। मॉर्फोलॉजी में यहीं पे एक वर्ड लिखी हुई है बड़ी अच्छी सी, गुच्छे लग रहे हैं ना यहाँ पर रूट्स के, तो इसको बोला जाता है टफ्ट ऑफ रूट्स, और इसको क्या बोला जाता है, इसको तो बोला गया टफ्ट ऑफ रूट्स बोला गया, और इसको बोला जाता है रोजेट ऑफ लीव्स, है ना। तो इस तरह से चीज है। अब यहां से चीजें स्टार्ट होती हैं। किंगडम फंजाई और सिंपल प्लांट्स की अगर बात करें जैसे एल्गी, तो एल्गी कैसे रिप्रोड्यूस करेंगे भाई, एसेक्सुअल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर से, मींस वो एसेक्सुअल स्पोर वहां पे हो सकता है। मोस्ट कॉमन क्या है, जूस्पोर। मुझे जल्दी से बताओ क्या जूस्पोर में फ्लैजेला होगा? तो हाँ, जूस्पोर में फ्लैजेला होगा। दैट यूजुअली आर माइक्रोस्कोपिक तो हैं ही, छोटे छोटे तो हैं ही, इसके साथ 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 ही क्या है, ये मोटाइल स्ट्रक्चर्स के कैटेगरी में ये आते हैं। जो और भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर हैं उनका नाम क्या है, कोनिडिया। क्या नाम है उनका, कोनिडिया नाम है। तो कोनिडिया में बात करेंगे कैसे, पेनिसिलियम हमने देखा है, एक जो जीनस वाला देखा था हमने। बर्ड्स की बात करें तो हाइड्रा और स्पंजेस में हमने गेम्यूल्स देखा था। तो ये तो ऑलरेडी पैराग्राफ हम डायग्राम के थ्रू देख चुके हैं। You have learned about vegetative reproduction in plants in class 11. What do you think? Is vegetative reproduction is also a type of asexual reproduction? बिल्कुल सही। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो है वो एसेक्सुअल के रिप्रोडक्शन के ही हिस्से में आता है। Is the term clone applicable to the offspring formed by the vegetative propagation? बिल्कुल, जो भी वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन से अगर ऑफस्प्रिंग्स पैदा होते हैं तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन भी तो हिस्सा एसेक्सुअल का ही हुआ, तो क्यों ना हम उसे कह सकते हैं कोलोन, तो क्लोन हम लोग आराम से उसे कह सकते हैं। While in animals simple organisation में तो एसेक्सुअल चलेगा ही चलेगा, लेकिन अगर प्लांट्स में बात करेंगे तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की बात करते हैं, हम वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन को ही वेजिटेटिव प्रोपेगेशन का नाम भी दे देते हैं। इन प्लांट्स वेजिटेटिव प्रोपेगेशन जैसे किसमें किसमें कैसे कैसे होगा, जैसे एक तो बात करते हैं रनर की, एक बात करते हैं राइजोम की, सकर की, ट्यूबर की, ऑफसेट की और बल्ब की। क्या ये सब में प्रॉपर्टी है कि ये जितने भी स्ट्रक्चर्स हमने बात की है क्या ये नए प्लांट्स का फॉर्मेशन कर देगा? अगर मैं रनर बोलूंगा तो क्या दूब ग्रास का फॉर्मेशन हो सकता है ना, जिसे साइनोडॉन बोलते हैं। ऑफसेट की बात चली तो इकॉर्निया हो सकता है, पिस्टिया हो सकता है। सकर की बात चली तो बनाना हो सकता है, पाइनएप्पल हो सकता है, क्रिसेंथेमम हो सकता है, ये सब चीजें इसमें आ सकती हैं। तो वैसे मॉर्फोलॉजी में एग्जाम्पल्स हैं क्लास 11 में, वहां पर हम इसे देख लेंगे। लेकिन बस इतनी बात मुझे तुम्हें बतानी है यहाँ पे कि जितनी भी स्ट्रक्चर तुम देख रहे हो ना, वो सारे के सारे वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स हैं। वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स वो स्ट्रक्चर होते हैं, वो छोटे से यूनिट होते हैं जिनसे किसी बड़े प्लांट का फॉर्मेशन किया जा सकता है। तो बस ये सिंपल सी बात बोली गई है। वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स इंपॉर्टेंट टर्म है, ध्यान रखना।
Obviously, since the formation of these structures does not involve two parents, पहले भी बात हो चुकी है ना, एसेक्सुअल यूनिपेरेंटल होते हैं, दो पेरेंट्स की यहां पे जरूरत नहीं पड़ती है। In some organisms, if the body breaks into distinct pieces, fragmentation की बात यहां पे की गई है। फ्रेगमेंटेशन में क्या होता है, एक टुकड़ा टूटा और टुकड़े से एक organism का फॉर्मेशन हो गया, जैसे ये चीज हाइड्रा में देखने को मिलता है। तो सिंपल सी बात, फ्रेगमेंटेशन भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के ही हिस्से में आता है। यहां पे एक कहानी है जिसे बोलते हैं टेरर ऑफ बंगाल, जिसे वाटर हाइसिंथ सब लोग जानते हैं, जलकुंभी के बारे में सबने सुना होगा, जिसे यूकॉर्निया क्रासिपिस का नाम देते हैं, उसे टेरर ऑफ बंगाल कहा जाता है, बंगाल का आतंक। You must have heard about the scourge, इसका मतलब होता है महाविपत्ति जो वाटर बॉडीज में फैली हुई हैं, जिन्हें टेरर ऑफ बंगाल कहा जाता है। This is nothing but the aquatic plant, जिसका नाम क्या है, वाटर हाइसिंथ नाम है, या यूकॉर्निया क्रेसिपिस। क्या याद रखना है, मोस्ट इन्वेसिव वीड्स। इन्वेसिव होता है जो आक्रमण पूरी तरह से कर ले और जिसका कोई भी नेचुरल प्रेडेटर हमारे इंडिया में तो नहीं है। ऐसे ही हुआ था ना, ऐसे ही फॉरेन में भी हुआ था, जहां पे कैक्टोफैगस मॉथ को इंट्रोड्यूस किया गया था, है ना, तब जाकर सारे के सारे मरे थे। Where there is a standing water, पहली बात कहां ग्रो करते हैं ये स्टैंडिंग वाटर। तुम्हारे घर के आसपास भी जो तालाब होगा ना, उसमें भी तुम देखना ये पूरी तरह से बनाए रखते हैं, लगता है पूरा का पूरा जाल फैला हुआ है इनका, है ना। पानी जब निकालना होता है तब जाकर ये निकलते हैं। ये क्या करते हैं, पानी से ऑक्सीजन ले लेते हैं। तो जब पानी से ऑक्सीजन लेंगे तो जितने भी एक्वेटिक बॉडीज हैं, जितने भी एक्वेटिक organism हैं, वो सारे के सारे तो मर जाएंगे ना। अगर पानी में से ऑक्सीजन ही ले लोगे तो मछलियां सर्वाइव कैसे करेंगी? Drains oxygen from the water which leads to death of the fishes. ज्यादातर हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे, 13 में पढ़ेंगे और 14 में, जब यूट्रोफिकेशन वगैरह पढ़ेंगे ना, वहां पे देखेंगे। Interesting to note that India में क्यों इंट्रोड्यूस किया गया था ये, क्योंकि इसके फूल काफी खूबसूरत थे और इसके पत्ते काफी खूबसूरत थे, इसलिए इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया था। इंपॉर्टेंट लाइन है, ध्यान रखना। इसके बाद it can propagate vegetatively, a phenomenal rate पे बढ़ जाता है, क्योंकि वेजिटेटिव प्रोपेगेशन तो होगा ही ना, क्योंकि ऑफसेट की बात तो करते ही हैं इसमें, जो ज्वाइंट होता है बीच में। फेनोमेनल रेट बहुत ही रफ्तार में ये बढ़ता चला जाएगा, बहुत ही कम टाइम में बहुत ही ज्यादा फैल जाता है और इससे छुटकारा पाना काफी मुश्किल होता है। आर यू अवेयर, अब एनसीईआरटी ने कुछ क्वेश्चन पूछा है। Are you aware how plants like potato, sugar cane, banana, ginger, dahlia are cultivated. बाकी सबका तुम्हें पता होगा, डहलिया का याद रखना रूट से इनका होता है। डहलिया का कैसे होगा भाई, रूट से इनका होता है, तो एक डहलिया वाला चीज यहां पे तुम्हें ध्यान रखना है। यहां तक क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। Have you seen a small plants emerging from the buds, जिन्हें आईज बोलते हैं। अभी हमने पोटैटो में ये चीज देखा था, राइजोम का एग्जांपल मैंने तुम्हें बता दिया, बनाना और जिंजर। एक और तुम कमेंट बॉक्स में बताओगे जल्दी से, अभी कमेंट बॉक्स में तुम जल्दी से बताओ मुझे कि बनाना जिंजर के अलावे मैंने एक अभी और बताया था, जल्दी से कमेंट में बताना ये।
When you carefully try to determine the site of origin of the new plantlets in the plants instead above, you will notice that they invariably arise from the nodes. ठीक है, देखो नोड्स क्या होता है वो समझ लेना। अगर ये प्लांट है तो प्लांट में जहां से ब्रांचेस निकली हैं, क्या हम इन्हें नोड्स बोल सकते हैं? यहां से ब्रांचेस निकली हैं, यहां पे नोड्स बोल सकते हैं। यहां से ब्रांचेस निकली, यहां पे भी नोड्स बोल सकते हैं। दोनों के बीच के डिस्टेंस को हम इंटरनोड बोलते हैं। तो मुझे बताओ, अगर किसी प्लांट में 100 नोड हैं तो टोटल इंटरनोड्स की संख्या कितनी रही होगी? कमेंट में बताना आंसर कितना होगा, है ना। मैं लास्ट में एक बार बता दूंगा, ठीक है। सिंपल सी बात है, अगर 100 टोटल नोड्स हैं तो इंटरनोड की संख्या कितनी होगी? तो माइनस वन कर देना यार, सिंपल सा। हाँ भाई, तो ये चीज क्या हो गया, नोड हो गया यहाँ पे, और नए नए प्लांट का फॉर्मेशन होता चला जाएगा अगर मिट्टी पानी के कांटेक्ट में अगर ये आते हैं। एडवेंटिशियस बड की अगर बात करें, अभी ब्रायोफिलम की बात की थी हमने, ब्रायोफिलम में वो मार्जिन से निकला था। तो गार्डनर्स और फार्मर्स इसका काफी इस्तेमाल करते हैं। कॉमर्शियल फार्मिंग जो होती है, कॉमर्शियल प्रोपेगेशन में इसका काफी अच्छा इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो ये चीज हो गया। नेक्स्ट भाई, ये आखिरी पैराग्राफ है। It is interesting to note that asexual reproduction common है। कॉमन ये कहां है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भाई? तो सिंपल ऑर्गेनाइजेशन में। बार बार एनसीईआरटी ने तुम्हें याद दिलाया है ये चीज कहां कॉमन है, तो ये चीज कॉमन है रिलेटिवली सिंपल ऑर्गेनाइजेशन में, ये चीज कॉमन है, like algae and fungi, and that they shift to sexual method of reproduction. कब चले जाते हैं? मानकर चलो बहुत ही खराब समय आने वाला है, अनफेवरेबल कंडीशन आने वाला है, तो इनमें क्या प्रॉपर्टी होती है ना एल्गी और फंजाई में, कि एल्गी और फंजाई किधर शिफ्ट कर जाते हैं कि अब तो मुझे सेक्सुअल मेथड करना है, अब मुझे करना है आइसोगैमस, अनिसोगैमस या ऊगैमस के थ्रू करना है। तो ये एडवर्स कंडीशन में ही सेक्सुअल की तरफ जाते हैं क्योंकि इनके पास एसेक्सुअल का ही बेहतरीन तरीका होता है। Find out how sexual reproduction enables these organisms to survive during unfavourable condition. Unfavourable condition में ये कैसे सर्वाइव कर जाते हैं? क्योंकि अनफेवरेबल कंडीशन में सर्वाइव करने के लिए चीजें अच्छी होनी चाहिए, तो वो चीजें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के पास वो चीजें अवेलेबल हैं। Why is sexual reproduction favoured under such conditions? तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के फायदे ही फायदे हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हम ओवरकम कर सकते हैं, कई सारे कंडीशन को ओवरकम किया जा सकता है। Asexual as well as sexual method of reproduction are exhibited by the higher plants. ठीक है, तो यहां पे बच्चे कई जगह गलतियां करते हैं कि हायर प्लांट्स में सिर्फ सेक्सुअल होगा, नहीं, हायर प्लांट्स में एसेक्सुअल भी होगा, मतलब वेजिटेटिव, और सेक्सुअल भी होगा। जैसे अभी देखा, देखा था ना हमने एंजियोस्पर्म वगैरह, वो सब तो हायर प्लांट्स ही है ना। On the other hand only sexual mode of reproduction is present in most of the animals. ये दोनों लाइन बड़े इंपॉर्टेंट है नीचे वाले। सेक्सुअल मेथड की अगर बात करें तो वो किसमें मिलेगा? सिंपल सी बात अगर करें तो किसमें मिलेगा वो? मोड ऑफ रिप्रोडक्शन की अगर बात करें तो सेक्सुअल वाला मोस्ट ऑफ द मैमल्स में मिलेगा ये, एनिमल्स में। और अगर प्लांट्स और एनिमल्स दोनों की अगर बात करें तो दोनों में सेपरेट बिल्कुल रखना है। हायर प्लांट्स में एसेक्सुअल भी मिलता है, सेक्सुअल भी मिलता है, लेकिन अगर हायर एनिमल्स में बात करें तो वहां सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअल मिलेगा। बताओ भाई, सारी बातें क्लियर है यहां तक? सारी बातें क्लियर हैं? सब कुछ समझ में आ गया कैसे कैसे क्या बात की हमने, कैसे कैसे क्या बात की हमने, सबको समझ में आ गया? बोलो बोलो बोलो, सबको समझ में आ चुका होगा कैसे कैसे हमने बात किया है ये। तो इसका जो ऑब्जेक्टिव सेशन है आज कितने बजे होना है, इसका ऑब्जेक्टिव सेशन आज हम लोग करेंगे रात 9 बजे। डिस्क्रिप्शन में लिंक तुम्हें मिल जाएगा। तो आज हमने ये कंप्लीट कर लिया, Reproduction in organism हमने ये आज कंप्लीट कर लिया। ओके, ये पूरा सेशन आज हमारा कंप्लीट हो चुका है। ओके बच्चों, फिर मिलेंगे हम लोग अब अगली क्लास में। कमेंट में बताना ये वीडियो तुम्हें कैसा लगा। ओके बच्चों, फिर मिलते हैं अगली क्लास में। ओके बाय बाय, फिर रात 9 बजे Unacademy पे एमसीक्यू सेशन में मिलते हैं। Bye bye, thank you.